नमस्कार दोस्तों, मैं Dinesh Kapoor. पिछले Episode में मैंने गांधी जी के बारे में कुछ नई बातें बताई थी। चूँकि बात 1948 से पहले के भारत की हो रही है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में औपचारिक रूप से हुए हिंदुस्तान पाकिस्तान के बंटवारे की हो रही है, और ये भी कि गांधी जी की हत्या किन परिस्थितियों में हुई, क्यों हुई और कैसे हुई, इस बात पर हो रही है, तो स्वाभाविक है कि जिसके हाथों 20वीं सदी की सबसे बड़ी घटना हुई गांधी जी की हत्या, उस नाथूराम गोडसे की चर्चा होनी भी अनिवार्य है। हमें जो आज तक बताया गया है, पढ़ाया गया है, वो ये है कि नाथूराम गोडसे ने गांधी जी की नृशंस हत्या की और वो एक कट्टरवादी हिंदू था जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का सदस्य था और मुसलमानों से नफरत करता था। पर गोडसे कोई पेशेवर हत्यारा नहीं था, वो निर्दोष लोगों की हत्या नहीं करता फिरता था। मुस्लिम समाज के लोगों का आतंकी अत्याचार देखकर वो क्षुब्ध था, पर उसने एक भी मुसलमान का कत्ल नहीं किया था। उसके आदर्श गांधी जी के सिखाए थे। लेकिन 1937 में जब उसे लगा कि उसके और गांधी जी के अहिंसा के सिद्धांतों में मतभेद है, तो वो उनसे शांतिपूर्ण ढंग से अलग हो गया। पर इसका अर्थ ये नहीं कि उसने हिंसा का मार्ग अपना लिया था, उससे तो खून भी बहता नहीं देखा जाता था। फिर उसने गांधी जी पर गोलियां क्यों दागी? इसके लिए गोडसे की ही नहीं, गांधी जी की सोच, उनके मनोविज्ञान और उस समय की परिस्थितियों को जानना ज़रूरी है। मैं एक इतिहासकार हूँ और मेरी जिम्मेदारी है कि जो कहूँ वो लिखित और रिकॉर्डेड दस्तावेजों के आधार पर हो। मैं न गांधी जी के प्रति पक्षपाती हूँ न गोडसे के। केवल उन घटनाओं का जिक्र करना चाहता हूँ जिनसे ये नौबत आई थी कि 30 जनवरी 1948 में गांधी जी की हत्या उस इंसान ने कर दी जो उनसे पिताव्रत प्यार करता था। नई युवा पीढ़ी और उनके माता-पिता भी जो 1948 के बाद पैदा हुए हैं, उन्हें इस बारे में ज़्यादा पता नहीं होगा। पर आज ये सब बातें क्यों ज़रूरी हैं? गांधी जी की हत्या हुए लगभग 73 वर्ष हो चुके हैं। गड़े मुर्दे उखाड़ना क्यों ज़रूरी है अब? इसलिए ज़रूरी है कि आज के परिवेश में उन कारणों को जानना जिनके कारण गांधी जी की हत्या हुई थी, समाज के लिए और भी आवश्यक हो गया है, क्योंकि देश की स्थिति कमोबेश उन्नीस सौ सैंतालीस जैसी होती जा रही है। बंगलुरु की हिंसा और उससे पहले शाहीन बाग में जो हुआ, उससे स्पष्ट है कि देश के विभाजन की कोशिश फिर से की जा रही है, सांप्रदायिकता को फिर बढ़ावा दिया जा रहा है। ये उपद्रवी लोग, ये पवित्र कुरान की व्याख्या अपनी सुविधा के अनुरूप करने वाले गुंडे देश को फिर बांटना चाहते हैं। फिर किसी युग पुरुष की हत्या ना हो, फिर हिंदू मुस्लिम सौहार्द से रहें, इसलिए ज़रूरी है कि ये कहानी आज के परिप्रेक्ष्य में फिर से कही जाए। हर कोई कह रहा है कि इन दंगाइयों की प्रॉपर्टी जब्त कर ली जाए और दंगों से हुए नुकसान की भरपाई इनसे की जाए।
काश ऐसा ही नेहरू जी और mahatma gandhi उन्नीस सौ सैंतालीस में कर पाते जब विभाजन हुआ था। जो गलती गांधी जी ने की वही मुस्लिम समाज के नेता आज कर रहे हैं। उन्हीं की तरह ये भी देश की नब्ज नहीं पकड़ पा रहे, नहीं समझ रहे कि ये बदलता हुआ 21वीं शताब्दी का भारत है, कि लोग उनकी मानसिकता नहीं स्वीकार कर पा रहे हैं। बहुत हुआ, जितना कर सकते थे कर दिया, अब उन्हें भी शांति का पाठ पढ़ना होगा। हिंदुस्तान में एक और पाकिस्तान बनाने का सपना, ग़ज़वा हिंद की उम्मीद त्यागनी होगी और हर एक को मिलजुल कर केवल भारतीय बनकर रहना होगा, चाहे वो किसी भी धर्म और समुदाय के हों। हिंदुओं और मुसलमानों को बराबर समझना होगा। तुष्टिकरण की राजनीति समाप्त करनी होगी। ये 2020 का भारत है, इसमें उन्नीस सौ सैंतालीस वाला अन्याय नहीं होना देना चाहिए जिसके एवज में हमने हमारा महात्मा खो दिया था। हमारी सरकार को ऐसा नहीं करना होगा। देश को बांटने के मंसूबों को पनपने नहीं देना होगा, क्योंकि इसके परिणाम बहुत भयंकर होंगे। सहिष्णुता और सेकुलरिज्म के नाम पर मुस्लिम वर्ग के इन दंगाइयों के आगे आत्मसमर्पण नहीं करना चाहिए, जैसे गांधी जी ने किया था उन्नीस सौ सैंतालीस में। जिस विषय पर लिख रहा हूँ उस पर कई दशकों तक बैन लगा रहा। इसे एक टैबू, एक निषिद्ध विषय बना दिया गया है। मैं ऐसे सवालों का जिक्र करना चाहता हूँ जो हर जागरूक हिंदुस्तानी के मन में बार-बार उठते हैं। मैं किसी राजनीतिक पार्टी से संबंध नहीं रखता, पर हिंदुओं से रखता हूँ, अपने देश हिंदुस्तान से रखता हूँ और उन मुसलमानों से भी जो मेरे देश का कानून मानते हैं और सभ्य नागरिक हैं, भारतवासी हैं। उनसे नहीं जो खाते यहाँ का है और ढपली पाकिस्तान की बजाते हैं, उन पर मैं लानत भेजता हूँ। गांधी जी की ही तरह गोडसे की फिजिकल पोजीशंस, भौतिक वस्तुएं बहुत कम थी। उन्हीं की तरह, लेकिन उनसे बहुत कम उम्र में, जब वो केवल 28 साल का था, उसने ब्रह्मचर्य व्रत ले लिया था। लेकिन उसके और गांधी जी के ब्रह्मचर्य व्रत में एक अंतर था। उसने कभी किसी स्त्री का संग नहीं किया और उसे गांधी जी का प्रयोग के रूप में नग्न होकर मनु के साथ सोना और आश्रम के लड़के लड़कियों को एक साथ नग्न होकर नहाने के लिए और सोने के लिए कहना असह्य था। उन्हीं की तरह वो भी शाकाहारी था और दोनों देशभक्त तो थे ही। फिर ऐसा क्या हुआ कि वो गांधी जी का हत्यारा बन बैठा और उसने ऐसा क्या वक्तव्य दिया था अदालत में कि उस पर प्रतिबंध लगाना पड़ा? दरअसल अगर उसके वक्तव्य पर प्रतिबंध न लगता तो कई असुविधाजनक प्रश्न कांग्रेस से किए जा सकते थे, जिनसे उनका नेतृत्व खतरे में पड़ सकता था। गोडसे कांग्रेस के लिए तुरुप का एक इक्का था जिसे छुपाए रखने में ही उनका भला था। उसकी सच्चाई सामने आने पर जनता की राय बदल सकती थी, वो राय जिस पर कांग्रेस की सत्ता खड़ी थी। गांधी जी की तरह नाथूराम गोडसे का आरंभिक जीवन विफल रहा था। वो पढ़ाई करने लंदन नहीं गया, पर जैसे गांधी जी को लंदन में की वकालत की पढ़ाई रास नहीं आई और वापस देश लौटने के बाद उनके पास कोई काम नहीं था, ऐसे ही गोडसे भी शिक्षा के मामले में सुस्त था। वो मैट्रिक में इंग्लिश में फेल हुआ और फिर कभी यूनिवर्सिटी नहीं गया। गांधी जी वकालत में सफल नहीं थे, पर गोडसे ने दर्जी का व्यवसाय अपनाया और वो उसमें सफल रहा। राजनीति उसका जुनून था।
वो गांधी जी का उत्कट उत्साही अनुयायी था। अवज्ञा आंदोलन में उनके आवाहन पर वो जेल भी गया, लेकिन 1937 में वो उनसे अलग हो गया और वीर सावरकर के बताए रास्ते पर चला जो उसकी विचारधारा के अनुरूप था। उसने आरएसएस के सिद्धांतों को अपनाने के लिए उनके साहित्य को गंभीरता से पढ़ा। उसने अपने को लिखना और जनता के बीच बोलना सिखाया और इस राजनीतिक आंदोलन का मुख्य प्रवक्ता बन गया। लेकिन सावरकर के सिद्धांतों से बंधा होने के बावजूद उसकी अपनी राजनीतिक सोच थी। जनवरी 1944 में वीर सावरकर का अनुयायी बनने के सात साल बाद उनके कहने पर उसने पूना में एक समाचार पत्र की स्थापना की, जो बहुत ही उग्र, निर्भीक और कठोर स्वर में अपनी बात कहता था। उसका नाम था अग्रणी। गोडसे अपनी नैतिकता और सदाचारी जीवन का गांधी जी से भी अधिक शक्ति से पालन करता था। वो एक योगी तपस्वी मुनि की तरह दृढ़ संकल्पीय था। वो एक कुलीन चितपावन ब्राह्मण था और सिवाय कॉफ़ी के उसे खाने का कोई शौक नहीं था। अपनी दर्जी की दुकान के सामने वो एक कक्ष में साधु संन्यासी की तरह रहता था। फर्नीचर के नाम पर उसके कमरे में केवल रस्सी से बुनी एक चारपाई थी। सुबह वो अपने समय पर साढ़े पाँच बजे उठ सके, इसलिए वो म्यूनसिपैलिटी का नल खोल कर सोता था ताकि सुबह पानी आने की आवाज़ सुनकर वो जाग जाए। गोडसे हिंदुइज्म को धर्म के रूप में अस्वीकार कर चुका था। अपने लोगों को स्वतंत्र भारत के लिए हिंसा के लिए उकसाने को तैयार गोडसे रक्त बहता नहीं देख पाता था। एक बार जब वो अपने सहयोगी आपटे की मॉडल ए फोर्ड कार चला रहा था, उसे एक भीड़ ने रोककर एक बुरी तरह से घायल लड़के को अपनी कार से अस्पताल ले जाने को कहा। गोडसे की सांस उस लड़के के शरीर से बहते रक्त को देखकर रुकने लगी थी। हाँफते हुए उसने कहा कि वो उस लड़के को कार की पिछली सीट पर लिटा दे, जहां से वो उसका बहता रक्त न देख सके। मैं बेहोश हो जाऊंगा अगर मैंने इतना खून बहता देखा तो, उसने कहा था। और इसके बावजूद उसे पेरी मेसन के जासूसी नावल और हिंसा और रोमांच से भरी फिल्म्स पसंद थी। पूना के कैपिटल थिएटर में प्राय शाम को वो अकेला दो रुपए की टिकट खरीदकर स्कारफेस और the charge of the light brigade जैसी फिल्में देखा करता था। गोडसे बिल्कुल मिलनसार व्यक्ति नहीं था। उसे अपने में व्यस्त रहना पसंद था। He was a loner. उसे औरतों से नफरत थी। अपनी माँ के अतिरिक्त किसी और महिला की उपस्थिति उसे सहन नहीं थी। उसने ब्रह्मचर्य व्रत निभाने के लिए अपना घर छोड़ दिया था ताकि उसे अपने भाइयों की पत्नियों के संपर्क में न रहना पड़े। गोडसे माइग्रेन के सिरदर्द से पीड़ित रहता था। एक दिन दर्द इतना बढ़ा कि आपटे को उसे पूना के एक अस्पताल में भर्ती करना पड़ा। होश आते ही जब गोडसे ने अपने आसपास महिला नर्सें देखी तो वो घबरा गया और एक चादर से अपने को लपेटकर अस्पताल से भाग गया।
उसे महिला नर्सों से अपने को हाथ लगवाना नामंजूर था और फिर भी अपनी इस निजी वितृष्णा के बावजूद उसकी कलम से उन दिनों के पंजाब के भयानक अत्याचारों के बारे में जो शब्द लिखे जाते थे वो थे बलात्कार, शीलभंग, महिलाओं की पवित्रता और पुंसत्व हरण। गोडसे उन्नीस सौ सैंतालीस की गर्मियों में हुए विभाजन के समय सैंतीस साल का था, लेकिन उसके चेहरे पर अभी भी बेबी फैट था। बच्चों के चेहरे की तरह उसका चेहरा अभी भी चिकना था, जिसके कारण वो अपनी उम्र से कम और भोला भाला दिखाई देता था। हालांकि वो एक अनुभवी पत्रकार था। उसकी बड़ी बड़ी लेकिन उदास आंखों में अद्भुत आकर्षण था। गोडसे की सोच गोपाल गोडसे की पुस्तक मैंने गांधी को क्यों मारा में स्पष्ट है। उसमें उसके अदालत में दिए गए सारे बयान हैं, पर राजनीतिक कारणों से उसे जनता तक नहीं पहुंचने दिया गया। जब मैंने उसे और उससे संबंधित लिखी पुस्तकें पढ़ी तो लगा कि इस बदलते समय में ज़रूरी है कि उसका दृष्टिकोण भी समझा जाए। नारायण आप्टे और पूना के और कट्टर हिंदुओं की तरह गोडसे कहा करता था कि ईश्वर की बड़ी मेहरबानी होगी अगर वो गांधी जी को इंडियन पॉलिटिकल सीन यानी भारतीय राजनीति की मुख्य धारा से हटा ले। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं था कि वो उन्हें मारना चाहता था। ये एक देशभक्त के दीवानगी भरे उद्गार थे बस। उसने महसूस किया था कि गांधी जी की अहिंसावादी सोच से अधिक लोगों की मृत्यु हो रही है, जितनी अंग्रेज़ों से लड़कर होती उतनी ही। गोडसे एक अखबार चलाता था और इसलिए राजनीति और समाज से संबंधित बातों और घटनाओं के लिए आंख कान खुले रखता था। उसकी दृष्टि विवेचनात्मक थी, तभी तो अपने पाठकों को जो हो रहा था उसके पीछे की पृष्ठभूमि समझा पाता था। पर गांधी जी के प्रति लोगों की अंधश्रद्धा के चलते वो समझ नहीं पा रहा था कि वो कैसे समझाए कि गांधी जी और उनकी अहिंसा ने इतना खून बहाया है जितना द्वितीय युद्ध में नहीं बहा। कैसे बताए कि इतना कुशल राजनीतिज्ञ साउथ अफ्रीका और हिंदुस्तान के परिवेश, उसकी जनता की सोच, परिस्थितियां और घटनाओं को सही परिप्रेक्ष्य में देख ही नहीं पा रहा था। ये किस्मत का खेल ही था कि उनके हिंदुस्तान पहुंचने के कुछ समय बाद ही तिलक और गोखले जैसे गंभीर राष्ट्रवादी नेताओं का निधन हो गया और गांधी जी को एक खाली देशव्यापी राजनीतिक मंच मिल गया, जहां जल्दी ही उन्हें पता चल गया कि वो मनमानी कर सकते थे और उन पर कोई उंगली नहीं उठा सकता था। गांधी जी की अहिंसावादी सोच के कारण मुसलमानों द्वारा भारतीय और विशेषकर हिंदू मरते जा रहे थे। अहिंसा का जैसा निर्देश गांधी जी अपने लोगों को देते थे, वैसा कोई निर्देश वो मुसलमानों को नहीं देते थे। उसे वीर सावरकर का दर्शन उचित लगने लगा था। हिंदू आर्यन जाति के कुलीन थे और मुसलमान दूसरे देशों की ज़मीन और दौलत लूटने वाले लुटेरे। गोडसे और उसकी विचारधारा के लोग हिंदुस्तान में हिंदू राष्ट्र कायम करना चाहते थे। उनके विचार से अगर जिन्ना दोस्ती का हाथ न तो थामना चाहता था न बढ़ाना, तो क्या ज़रूरत है उससे दोस्ती की। हिंदुस्तान में मुस्लिमों को हिंदुओं की कीमत पर सुरक्षा देने की।
गांधी जी ने देश के टुकड़े होने से पहले तो यहाँ तक कह दिया था कि देश बांटने की बजाय देश का प्राइम मिनिस्टर जिन्ना को बना दिया जाए, देश की बागडोर जिन्ना के हाथ सौंप दी जाए, वो चलाए हिंदुस्तान को। गोडसे और उसके साथी हिंदुओं की उस विचारधारा का प्रतिनिधित्व कर रहे थे जिन्हें लगता था मुसलमानों को उनके हालात पर छोड़ देना चाहिए। Let them run their bloody Pakistan now that they have got it. क्या हिंदुओं और हिंदुस्तान से नफरत करने वाले जिन्ना के कट्टर मुसलमान इंडिया आकर नफरत नहीं फैलाएंगे? और यही करना था तो विभाजन होने ही क्यों दिया? पहले होने दिया, और वो भी एक हारी हुई ब्रिटिश सत्ता के प्रतिनिधि माउंटबेटन द्वारा होने दिया, जिसकी आवाज़ को आसानी से दबाया जा सकता था। और फिर मुसलमानों को नियंत्रित करने की बजाय हिंदुओं को उनके आगे भेड़ बकरियों के समान खुला छोड़ दिया गया ताकि वो उन्हें जबह कर सकें, उनका कत्ल कर सकें बेरहमी से। गांधी जी तुले हुए थे उन आतताइयों को संरक्षण देने में। जब कोई उन्हें रो रो कर अपनी बेटी या बहन पर पाकिस्तान में हुए बर्बर बलात्कार के बारे में बताता तो उनकी सलाह होती, अपनी बहू बेटियों से कहो कि जब उनका बलात्कार हो रहा हो तो वो अपनी जीभ को अपने दांतों तले दबाएं और सांस रोक लें जब तक कि वो मर ना जाएं। ये मैं अपने मन से नहीं कर रहा हूँ, इतिहास की किसी भी पुस्तक में ये बयान आपको मिल जाएगा। सत्तर वर्षों से गोडसे पर अवसरवादियों का दिया कट्टर हिंदू का तगमा थोप दिया गया है, जैसे कट्टर हिंदू होना अपराध है। क्यों कट्टर हिंदू होना एक गाली के रूप में बोला जाता है? हमारा मस्तिष्क इतना विषैला कर दिया गया है, हमारा इतना ब्रेन वॉश कर दिया गया है कि हमें अपने को हिंदू कहने से हिचकिचाहट होती है। मेरा मतलब ये है कि हिंदू कहते ही खुद को लगता है कि भाई ये तो मुझे कट्टर हिंदू समझ रहा होगा, वैसे ही जैसे हम लोग अधिकतर मुसलमानों को कट्टर मुसलमान कहते हैं, जबकि मैं तो हर धर्म मानता हूँ। अपने हिंदुइज्म, अपने हिंदुत्व पर हमें लज्जा आती है क्योंकि किसी एक धर्म की कट्टरता हम दिन रात भुगतते हैं और फिर अपने लिए कट्टर शब्द सुनते ही उनकी कट्टरवादिता के दुर्भाग्यपूर्ण नमूने आंखों के सामने आ जाते हैं। कोई कहे कि आप तो हिंदुओं की तरह सोचते हैं, कट्टर हैं, तो हम फौरन अपना बचाव करने लगते हैं, जैसे कोई अपराध हुआ हो हमसे। गोडसे ने अदालत में दिए अपने बयान में कहा था कि गांधी जी किसी भी अदालत से ऊपर थे और वैसे भी देश में ऐसी कोई न्याय व्यवस्था नहीं थी जहां अपील करके गांधी जी को गलती करने से रोका जा सकता था। वो उन्हें किस बात के लिए रोकना चाहता था? जाहिर है कोई देश के हित से संबंधित बात ही रही होगी। उसने कहा था कि जिनके हितों की रक्षा के लिए गांधी जी मरने को तैयार थे, अर्थात जिस जिन मुसलमानों के लिए, चाहे वो हिंदुस्तान में थे या पाकिस्तान में, वो लड़ रहे थे अपने ही देशवासियों से, अपने अनशन को समाप्त करने की शर्तों में से एक भी शर्त अगर उन्होंने उन मुसलमानों के सामने रखी होती तो गांधी जी का आमरण अनशन आमरण चलता। उनके मरने जीने से उनको, मुसलमानों को या जिन्ना को ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ता, वो उन्हें मर जाने देते।
गांधी जी एक प्रतिभाशाली जीवन जिए और उन्होंने मुस्लिम्स की भलाई पर लाखों हिंदू कुर्बान कर दिए। फिर भी उन्हें जिन्ना से या मुस्लिम समुदाय से कोई सम्मान नहीं मिला, बल्कि भारतवर्ष एक चिरस्थायी समस्या से निपटने के लिए अभिशापित अवश्य हो गया। गांधी जी ने मंदिर में कुरान पढ़ी, लेकिन उनकी हिम्मत नहीं हुई कि वो मस्जिद में गीता पढ़ने की गुजारिश भी मुसलमानों से कर सके। इससे गलत संदेश गया लोगों तक। क्यों गांधी जी मुसलमानों की ज़्यादतियों को सहन करने की हट लगाए? आज के लिए मैं इतना ही बताऊंगा। अगले Episode में हम गोडसे और गांधी की कहानी को फिर आगे बढ़ाएंगे। अगर आपको ये Episode अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद। नमस्कार।